विवेक अग्निहोत्री की नई फिल्म The Kashmir Files सिनेमाघरों में रिलीज हो चुकी है। ये फिल्म 1990 के दौर में एक बहुत म-, बड़े मसले पर बनी हुई है। 1990 के दौर के एक बहुत बड़े मसले पर, जब आतंकवादियों के द्वारा कश्मीरी पंडितों की हत्याएं की गई थी और उन्हें कश्मीर छोड़ने पर मजबूर किया गया। ये एक मास एक्सोडस था जिसने कश्मीरी पंडितों को अपने ही देश में शरणार्थी बनकर रहने को मजबूर कर दिया था। उनका वो स्टेटस आज भी बना हुआ है। और आज मैं अब्दुल नबी हसन The Kashmir Files का रिव्यू लेकर आप लोगों के बीच हूं। मुझे अब्दुल नबी हसन कहते हैं और आप हमारा सोशल प्लेटफॉर्म देख रहे हैं। दरअसल The Kashmir Files का केंद्रीय पात्र कृष्णा पंडित नाम का लड़का होता है। उसके दादा पुष्कर नाथ को 1990 में कश्मीर छोड़ना पड़ा। आज भी उनका एक ही सपना है कि वो एक बार फिर से वापस अपने घर जा सकें। और कृष्णा दिल्ली में ईएनयू नाम के एक कॉलेज में पढ़ता है। वो कॉलेज इलेक्शन में खड़ा होता है। आगे का लबोलबाब यह है कि कृष्णा कहीं सुनी बातों पर विश्वास करने की बजाय खुद कश्मीर जाकर देखता है कि यहां पर चल क्या रहा है। इस दौरान उसे अपनी लाइफ का सबसे बड़ा राज पता चलता है, जो जीवन और कश्मीर के प्रति उसका पर्सपेक्टिव बदल देता है। फिल्म में अनुपम खेर ने पुष्कर नाथ नाम के एक कश्मीरी पंडित का किरदार निभाया है, जो उस बर्बर एक्सोडस का शिकार हुआ था। यह कैरेक्टर उनके काफी करीब लगता है। वो खुद एक कश्मीरी पंडित हैं और इमोशनल सीन्स में कश्मीरी भाषा में बात करते हैं, जो उनके कैरेक्टर को ऑथेंटिक बनाने में मदद करता है। उनके पोते कृष्णा के रोल में दर्शन कुमार हैं। फिल्म के कुछ सीक्वेंस में दर्शन कॉलेज स्टूडेंट बने दिखाई देते हैं, हालांकि वो कन्विंसिंग तरीके से कॉलेज स्टूडेंट नहीं लगते हैं। फिल्म के क्लाइमैक्स में उनके हिस्से में एक लंबी चौड़ी स्पीच आती है जिसमें वो ठीक लगते हैं। पल्लवी जोशी ने राधिका मेनन नाम की ईएनयू प्रोफेसर का रोल किया है। ईएनयू दरअसल जेएनयू से मिलता जुलता नाम है। एक सीन में राधिका मेनन का किरदार कृष्णा को सलाह देते हुए कहता है कि हर कहानी में एक विलेन होता है। इस कहानी में विलेन राधिका मेनन को बनाया गया है। यहां पर यह डायरेक्टर का पॉइंट ऑफ व्यू या फिर आइडियोलॉजी हो जाती है, क्योंकि वो विचारधारा के आधार पर अगर किसी को विलन पोर्ट्रे करता है तो यह काम तो किसी भी विषय में किया जा सकता है। ये तो हो गए फिल्म के तीन प्राइमरी कैरेक्टर। इसके अलावा फिल्म में मिथुन चक्रवर्ती, प्रकाश बेलवाड़ी, पुनीत इस्सर और अतुल श्रीवास्तव भी हैं। उन्होंने पुष्कर नाथ के चार दोस्तों का किरदार निभाया है। इन चार दोस्तों का काम है कि वो कृष्णा को बताएं कि उनके माता-पिता के साथ असल में क्या हुआ था, मतलब उनकी डेथ कैसे हुई थी। The Kashmir Files की अच्छी चीज यह है कि वो अपने नैरेटिव को लेकर बहुत पैशनेट लगती है, लेकिन ऐसा करते हुए क्राफ्ट पर उसका खास ध्यान नहीं रहता। यानी कि सिनेमाई तौर पर आप फिल्म में कोई एक्सपेरिमेंट नहीं पाते हैं, स्क्रीन प्ले की गुंथाई जबरदस्त नहीं है, आप ट्रीटमेंट में, आप जो ट्रीटमेंट का स्तर है उस पर बहुत यूनिक फिल्म इसको नहीं कह सकते हैं। वो बेसिक सिनेमा टूल्स का ही इस्तेमाल करती है अपनी बातों का असर छोड़ने के लिए, जैसे कि हम एक सीन का ही जिक्र कर लें कि फिल्म में एक सीन है जिसमें 25 लोगों को गोली मारी जाती है। ये 25 की 25 गोली चलते हुए हमें स्क्रीन पर दिखाई जाती है ताकि दर्शक चाह कर भी इसको भूल ना सके। कश्मीर फाइल्स ने कश्मीरी पंडितों के जरूरी मानवीय मुद्दों को पूरे जुनून से बड़े पर्दे पर उकेरा है, लेकिन फिल्म ग्रे में जाकर चीजों को टटोलने की कोशिश नहीं करती है। यहां सब कुछ ब्लैक एंड व्हाइट में ही रखा गया है। कॉलेज प्रोफेसर का किरदार हो या फिर कश्मीर के तकरीबन सारे मुसलमान, सबको इसमें विलन के माफिक ही दिखाया गया है। ये तथ्यात्मक कितना है और विचारात्मक कितना है, ये टटोलने की कोशिश दर्शकों को खुद ही करनी होगी। लेकिन The Kashmir Files इस समय सिनेमा घरे में, घरों में है और काफी दर्शकों को भा रही है। लोग कश्मीर फाइल्स देखने जा रहे हैं, अपना अपना पॉइंट ऑफ व्यू दे रहे हैं। मुझे अब्दुल नबी हसन कहते हैं। मैं इस फिल्म का रिव्यू आपके बीच लेकर आया था। आपको अगर ये बेहतरीन लगा है, अच्छा लगा है, तो वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर जरूर कीजिए और हमारे चैनल को, हमारे पेज को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कीजिएगा। बहुत शुक्रिया आपका वीडियो देखने के लिए।